ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी साबूदाना के पापड़, जो कि इस तरह से हमारे तरीके से बनाएंगे ना तो आपके दांतों में जो चिपकने की शिकायत रहती है साबूदाने के पापड़ की, वो भी नहीं रहेगी। तो चलिए देखते हैं अपने साबूदाना के पापड़ कि कैसे हमने बनाने हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए, एक कटोरी हमने ले लिया है साबूदाना, जो कि नॉर्मल नॉर्मल लिया है, ना ज़्यादा बड़ा वाला है ना ज़्यादा छोटा वाला है, एकदम नॉर्मल। ये साबूदाना सब कहीं मिल जाता है, इसीलिए हमने ये साबूदाना लिया है। तो इसको ओवरनाइट के लिए हम भिगो करके रख देंगे। देखिए जितना साबूदाना है बस उतना ही हमें पानी लेना है, मतलब एक कटोरी साबूदाना है तो हमें डेढ़ कटोरी पानी लेना है। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने भिगो के रख दिया है और ओवरनाइट के लिए भिगो के रखा है, तो इतना मैशी हो गया है कि बिल्कुल हाथ में दबाने से बिल्कुल फूट रहा है। तो ये देख सकते हैं, इस तरह से हम अपने ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे और हाफ कटोरी पानी ऐड कर देंगे इसमें। और तो ये देख सकते हैं गाइस, ग्राइंडर में से डाल दिया था, ग्राइंड हो चुका है। तो यानी टोटल हमने ले लिया है दो कटोरी पानी। तो देख सकते हैं इसमें हम यूज़ करेंगे तीन से चार कटोरी पानी और। तो देखिए कि हमें कैसे करना है। तो ये देख सकते हैं हम इस बर्तन में निकाल देंगे एक में, जिसमें हमें पकाना है। तो याद रहे गाइस, हैवी बॉटम वाले पैन लें तो ज़्यादा बेस्ट है। हल्के हल्का पैन लेंगे ना तो वो तली में चिपक जाएगा, जिससे कि साबूदाना बैठ जाता है ना, इस वजह से तली में चिपक जाएगा। तो हैवी बॉटम लें और चलाते रहें। तो देख सकते हैं गाइस, दो कटोरी पहले पानी लिया था, ये तीसरा कटोरी और ये चौथी और ये पांचवी कटोरी, यानी पूरा फुल पांच कटोरी हमें पानी लेना है। और ये देखिए सिर्फ पांचवी कटोरी जो थी वो हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे अपने, जिसमें हमने आ, पीसा था ग्राइंडर में, तो उसका जो पेस्ट होगा वो भी निकल के आ जाएगा। तो पाँच कटोरी पानी हमें लेना है, यानी एक कटोरी पा एक कटोरी साबूदाना पे टोटल पाँच कटोरी लेना है, भिगोने से ले करके बनाने तक पाँच कटोरी लेना है। तो ये देखिए आप लोग देख रहे होंगे इसकी कंसिस्टेंसी, तो आपको ये लग रहा होगा कि बिल्कुल पतला है, ये कैसे बनेगा। मगर गाइस साबूदाना में स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है, बहुत मात्रा में स्टार्च होता है, तो पानी उसमें ज़्यादा जाता है, इसलिए हमने एक कटोरी साबूदाना पे पाँच कटोरी पानी लिया है, भिगोने से लेकर के पीसने तक, पकाने तक टोटल पाँच कटोरी। तो ये देखिए इस तरह से पका लेंगे और हमारे में बॉयल अच्छे से आ गया है और करछी पर एक पतली सी कोडिंग हो गई है, तो कोड हो रहा है। तो इसमें अब हम डालेंगे देखिए कुछ चीज़ें, जैसे कि हम इसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर डालेंगे, क्योंकि बच्चों को रंग बिरंगी चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं, तो इसलिए हमने ग्रीन कलर इसमें ऐड किया हुआ है।
और अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। मगर गाइस ये ध्यान रखें कि पापड़ हम कोई भी बनाते हैं तो उसमें नमक थोड़ा ही रखते हैं, क्योंकि क्योंकि वो सूखने के बाद में उसमें नमक तेज़ हो जाता है, इसीलिए हम उसमें नमक थोड़ा ही रखते हैं। तो इसमें हम नमक ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा। और अब इसमें हम ऐड करेंगे ज़ीरा। ये देख सकते हैं आप, ज़ीरा की जगह अगर अजवाइन ऐड करना चाहते हैं तो अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं, या बिल्कुल सादा बनाना चाहते हैं तो आप सादे भी बना सकते हैं। गाइस एक बात और, ये साबूदाने के पापड़ जो होते हैं ना, वो आप वो व्रत में भी खा सकते हैं। तो जब अगर व्रत के लिए आप बनाते हैं तो आप उसमें फलाहारी नमक यानी सेंधा नमक ऐड करें। तो ये देख सकते हैं गाइस, हम एक ट्रिक बता रहे हैं आप लोगों को। हम एक जैसे बिल्कुल मार्केट स्टाइल बनाने के कैसे बना सकते हैं तो वो हम आपको बता रहे हैं। इस तरह से चूड़ियाँ ले लेंगे आप, और अगर चूड़ियाँ नहीं है तो कोई ढक्कन ले लें जिसका रिंग बना लें, उस तरह से ऐड करके ये देखिए एक लैडल भर करके हम लेंगे इस, और हाफ हाफ लैडल चूड़ियों में भर देंगे। और ये दो पाँच मिनट में ही सारी की सारी चूड़ियाँ, चूड़ियों के अंदर का बैटर जो है वो थिक हो जाएगा और हम चूड़ियाँ हटा लेंगे अपनी, ठीक है। और ये देख सकते हैं, अगर चूड़ियों से नहीं बनाना चाहते आप तो इस तरह से हम रख लेंगे और हल्की हल्की स्पून से इसको फैला देंगे। तो इससे ये होता है ना, बन पापड़ ऐसे भी अच्छे से जाते हैं, मगर ये है कि जो हम फैला चूड़ियों से बनाते हैं वो पापड़ हमारे थोड़े से साइज़ में एक जैसे बनते हैं, बिल्कुल एक साइज़ के बनते हैं, इस वजह से। तो देखिए कितना यम्मी पापड़ बनकर तैयार हुआ, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, इसमें हमारी उंगलियां भी दिख रही हैं, इतना अच्छे से ट्रांसपेरेंट हुआ है। गाइस रंग आप स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हम आपको भून कर दिखा रहे हैं। तो इसे आप फ़ैन में भी सुखा सकते हैं। हमने गाइस फ़ैन में ही सुखाया है अपने पापड़ों को, बहुत जल्दी सूख कर तैयार हो जाते हैं। तो देख सकते हैं एक एक पापड़ कितना बड़ा हो रहा है, कितना फूल कर आ रहा है। इतना टेस्टी यम्मी पापड़ आप चुटकियों में बना सकते हैं और फ़ैन में ही सुखा इसे फ़ैन में ही सुखा भी सकते हैं। तो बहुत टेस्टी पापड़ बनकर तैयार होता है। एक बात और गाइस, इसे भूनते समय सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि फ्लेम को हाई रखना है, हाई फ्लेम पर भूनना है, बहुत जल्दी भुन जाते हैं। और ये देख सकते हैं गाइस कितना यम्मी लग रहा है, भुनने में ही कितना टेस्टी लग रहा है। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसका हम क्रस्ट दिखाएंगे आपको। तो देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल हाथ में, बिल्कुल मुंह में घुलने वाला है एकदम से। तो ये देख सकते हैं गाइस, हाथ से मसलने पर ही हल्का सा प्रेस करने पर एकदम टूट रहा है। तो ये बच्चों को बहुत भाने वाला है, बहुत मन से खाने वाले हैं। तो गाइस अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे।